गुदीवनिंग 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 पहले एक जलक देख लेते हैं आज नया क्या होगा हर दिन मेरी कोशिश होती है कुछ नया लेकर आओ कुछ एक्साइटिंग लेकर आओ तो आज की क्या exciting बात होगी पहले एक जलग देख लें फिर अब लोग काम पर आगे बढ़ेंगे तो आज का excitement यही होगा स्क्रीन पर आपके कुछ आ रहा है कुछ दिख रहा है white भी है black भी है patches भी है white hair colored hair white flower red flower दोनों के mixture भी है तो कुछ-कुछ नया होना चाहिए तो ये वीडियो आई-ए-ई-बी-ई-ओ थोड़ा थोड़ा तो पड़ चुके हैं बट आज बहुत ही डेफ्थ में करेंगे हम लोग डेफ्थ में करेंगे तो चलो लास्ट जहां पर छोड़े थे वही से हम लोग स्टार्ट लेते हैं लास्ट डे हम लोग मेंडल्स लॉप इने रिटेंस लेके थे लॉफ डॉमिनेंस लॉफ डॉमिनेंस हम लोग कर चुके हैं कि अगर दो एलिल्स हैं दो एलिल्स हैं और दो ए एक, capital T है, दूसरा, small t है, तो जो अलील अपना character सो करता है, which is dominant, और जो अपना character नहीं सो कर पाता है, वो क्या होता है, recessive होता है, ठीक है, एक बार देख लो, this law states that, when two alternative form of a trait or character, two alternative form of a trait or character, that means, genon alleles, ये क्या है, दो alternative form है, are present in an organism, only one factor express itself in one, F1 progeny, F1 progeny मी क्या होगा, एक ही character आएगा, ये दोनो आए, लेकिन दिखेगा कैसा, tall, and is dominant, while the other, that remains masked, जो नहीं दिखता है, जो छुपा रहता है, उसको क्या करते है, recessive कहते है, ये हम लोग देख चुके है, बस आगे बढ़ेंगे हम लोग, इस पर time नहीं देगे जाना, तो law of dominance के exception भी हम लोगों ने देखा था, incomplete dominance, आगे उसका एक exception, co-dominance आज बहुत ही detail देखा है, during gamit formation, जब भी gamit बनता है, during gamit formation, जब भी gamit बनेगा, मान लो, ये chromosome है, ये capital T है, ये small t है, तो जब भी gamit बनेगा, तो ये जो दो alleles है, ये दोनों क्या होंगे, segregate होंगे, separate होंगे, अलग-अलग होंगे, तो यहाँ पर यदि gamit बन रहा है, तो एक gamit में ये वाला आजाएगा, capital T, दूसरा वाले gamit में क्या गया, small t, तो ये क्या करता है, segregate होता है, separate होता है, इसका कोई exception नहीं है, इसका कोई exception नहीं है, no exception, ये law of purity of gamit, जो gamit बनेगे, वो क्या बनेगे, pure, इसको law of purity of gamit भी बनते हैं, जो gamits बनेगे, बिलकुल pure बनेगे, this law states that the factor or alleles of a pair, segregate from each other during gamit formation, ये ही तो बार बार कहीं जारही है, such that a gamit receives only one of the two factor, a gamit receive only one of the two factor, this gamit receive only one of the two factor, this gamit receive only one of the two factor, कोई mixing नहीं हुआ, कोई mixing नहीं हुआ, ये है आपका law of segregation, को मतलब क्या होता है, को मतलब होता है, साथ-साथ, को मतलब, हाँ, ready ma'am, amit ready, को मतलब, साथ-साथ, जीक है, साथ-साथ होता है, dominance, तो dominating correct हम लोग देखते हैं, which can express themselves, तो जो भी जब जीन होंगे, जब साथ-साथ express कर पाएंगे अपने आपको, अपने आपको साथ-साथ express कर पाएंगे, तो इसका best example, अभी तो बहुत वीडियो में मैंने और भी example दिखाए था, इसका best example है, human blood group, human blood group, इसको बहुत अच्छे से समझना है, human blood group, तो हम लोग जान रहे हैं, हमारे पास क्या-क्या blood group है, A blood group है, B blood group है, A B है, O है, A group की बात करते हैं, तो हमारे पास क्या है, chromosome है, हमारे पास chromosome है, A की बात करते हैं, तो chromosome पे, chromosome पे जब एक locus पे gene, अगर आपके पास same gene I, A, I, A है, अगर same gene I, A, I, A है, तो आपका blood group क्या होगा, A होगा, आपका blood group A होगा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ, यह जो genes है, यह जो genes है, यह जो protein बना रहा है, यह जो protein बना रहा है, protein से जो antigen बन रहा है, हमारा RBC, हमारे RBC पे कौन सा antigen बन रहा है, A बन रहा है, RBC पे A बन रहा है, blood group क्या आ गया, A आ गया, blood group आ गया, क्या A, यही पे हम लोग multiple allele का concept लेगे, multiple allele का concept यही पे लेगे, अगर, अगर हमारे क्रोमोजोम पे, यह IB, IB, यह gene कहो, allele कहो, IB, IB हैं, तो यह हमारे RBC पे क्या बनाएंगे, B बनाएंगे, B antigen बनाएं, blood group क्या हो गया, B हो गया, लेकिन अगर माल लो, यह तो सेम था, अगर माल लो यहां पे एक allele है, IA और एक allele है, IB, तब क्या होगा, लडाई होगी, डिशुम डिशुम, कि मैं बनाऊंगा तो, मैं बनाऊंगा, मैं बनाऊंगा तो, मैं बनाऊंगा, अब यहां पे बहुत minutely हम लोग देखेंगे, कि law of dominance, incomplete dominance and core dominance में क्या अंतर है, यही पे हम लोग करेंगे, multiple allele हम लोग यहीं पे करेंगे, ठीक है, अगर IA भी है, IB, IA वाला था, तो A antigen मना लिया, IB वाला था, तो B antigen मना लिया, अब A भी आ गया, एक allele, एक allele आ गया, B आ गया, तो यह dominant allele है, अभी इस पे बताएंगे, small I या कहीं, I वो लिखते हैं, वो recessive allele, यहीं पे multiple allele देखेंगे हम लोग, यहीं पे तीनों में difference देखेंगे, तब वोग देखो, IA, IB दोनों आ गया, दोनों strong, हम किसी से दबने वाले, नहीं है, तुम अपना antigen बना लो, मैं अपना antigen बना लो, ठीक है, तो यहाँ पे RBC पे A वाला जो होगा, वो A antigen बनाएगा, और जो B वाला होगा, वो बलेगा, हम भी बनाएगे, वो B बना लेगा, ठीक है, तो blood group हो गया, A, B, blood group हो गया, A, B, थोड़ा से इसको हम लोग नीचे कर लेगे, अब देखो, blood group क्या आ गया, A, B आ गया, तो हम लोग क्या देखे, IA देखे, IA और IB, अब इस पे यदि जीन, I, small i, small i है, तो ये R, B, C पे कोई भी antigen नहीं बना पाता है, तब blood group होता है O, blood group होता है O, तो हम लोगों ने जो इसमें देखा, IA, IA, IB, IB, IA, I, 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 इसमें से जब ये allele, IA और IB, जब दोनों allele अपना effect छोड़ा, तब उसको क्या करते है, co-dominance, जब दोनों allele, दोनों ही अपना effect दिखा रहा, तब क्या कहेंगे, co-dominance, तो क्या आप इसमें co-dominance कहेंगे, नहीं, क्या इसमें co-dominance कहेंगे, नहीं, co-dominance human blood group के सिर्फ A, B blood group में होता है, ये ध्यान रखना, co-dominance human blood में सिर्फ A, B में होता है, सिर्फ A, B में होता है, A में और B में नहीं होगा, तो क्या IA, IA ही A blood group बनाएगा, नहीं, यहां भी dominant and recessive का बात आएगा, blood group A कब-कब बनेगा, जब IA, IA हुआ, और A chromosome पे मान लो, allele है I, A, और दूसरे पे है I, small i, तब भी बनेगा क्या? A blood group बनेगा, क्यों? Because this is dominant and this is recessive, this is dominant, this is recessive, B कब बनेगा? जब इस पे क्या होगा? एग पे IB होगा, और दूसरे पे क्या होगा? I, small i, तब क्या बनेगा? B बनेगा, तो हम लोगों ने क्या देखा? इतने, इतना सब कुछ देखने के बाद हम लोगों ने क्या देखा? 3 types of allele देखें, एक क्या देखें? I, A, दूसरा क्या देखें हम लोग? I, B, तीसरा हम लोग देखें? I, I, इसी को किसी-किसी book में I, O, भी लिखता है, तो हम लोग 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 alleles देखें, 3 alleles देखें for one character blood group, तो जब 3 alleles देखें, ये multiple alleles हुआ, लेकिन कैसे multiple हुआ, और minutely सोचो, थोड़ा इसमें और हम लोग minutely सोचेंगे, कि multiple तो हुआ, लेकिन multiple alleles कब हुआ? जब more than one alleles in a population की बात करते हैं, ध्यान से दना ये बहुत बारिकी है, more than one alleles in a population, इसको समझो, फोड़ा से इसको हम लोग समझेंगे, more than one alleles in a population, ये ही बारिकी है, जो आपको समझनी है, ये कैसे समझेंगे? हम लोग तो कहते हैं, दो alleles चाहिए, किसी character के लिए क्या चाहिए, दो alleles चाहिए, तो धेर सारा example ले लो, राम स्याम, सोनी वोनी सब ले लो, चोरो x, y, z करके लेते, एक कोई human being है, उसके पास blood group a है, कोई एक x है, जिसके पास blood group क्या है? a है, blood group a के लिए इसके पास क्या होगा? ia होगा, ia होगा, कोई y है, इसके पास blood group इसके पास भी a है, लेकिन इसके पास क्या gene है? इसके पास है, ia और ii, ठीक है, कोई एक और individual ले लो, z, इसके पास blood group क्या है? b है, इसका gene ib, ib है, एक और ले लो, एक और ले लो, ले लो, p ले लो, कोई individual है, इसके पास क्या है? ओ blood group है, ii है, और ii है, तो यह अगर हम बोले, किसी एक individual के पास कितने अलील है? दो अलील है, multiple अलील है, लेकिन population में है, ध्यांते न, ऐसा नहीं है, कि तीन अलील किसी individual में है, किसी अगर एक individual की बात करते है, तो उसके treat के लिए, character के लिए, क्या homo-jagas, cetro-jagas लेते हैं न, तो homo-jagas, cetro-jagas क्या ले रहे हैं? अगर एलील की बात करें, तो आये, आये, ठीक है? दो ही है, एलील की बात करें, तो दो ही है, सब जगह दो-दो एलील होना जो की, treat character को बताने हैं, लेकिन अगर पूरे population को लेलो, उठालो सबको, पूरे population को लेलो, तो पूरे population में हम लोको क्या दिख रहा है? कहीं पे IA दिख रहा है, कहीं पे IB दिख रहा है, कहीं पे II दिख रहा है तो अब बात समझ में आई, अब बात समझ में आई, अगर पूरे population की बात करें तो IA, IB, II, तो हो गया more than one allele in a population यह हो गया multiple allele multiple allele, अब देखो यहाँ co-dominance जो हम लोगों देखा था co-dominance, law of dominance क्या कहता है, law of dominance कहता है कि दो allele है, तो एक allele completely उसको क्या कहता है, suppress करता है law of dominance कहता है, अगर capital T or small t है, तो एक allele दूसरे को completely suppress करके अपना character dominate कर देता है, यह law of dominance लेकिन incomplete dominance क्या कहता है, incomplete dominance कहता है, कि जो dominant gene है, जो हम लोगों ने red और white लिया था, जो dominant gene है, वो white वाले को suppress नहीं कर पाया, suppress नहीं कर पाया, तो उसका character खुल के नहीं आया, पिंक हो गया, red वाले flower, white वाले flower को suppress completely नहीं कर पाया, अगर suppress कर देता है, तो red color निकर के आता, लेकिन suppress नहीं कर पाया, इसलिए कौन सा color आ गया, pink color एक दूसरा ही color, तीसरा color आ गया, pink, मतलब law of incomplete dominance, वो पूरी तरह dominant नहीं कर पाया, और co dominant में क्या है, co dominant में हम अपना भी character दिखाएंगे, तुम अपना भी दिखाओ, हम भी बराबर, तुम भी बराबर, है ना, हम भी गुमेंगे, तुम भी गुमो, सब साथ-साइए तो हम अपना character दिखाएंगे तुम अपना character दिखाओ दोनों ही अगर equally को को मतलब साठ साथ तौन्साथ हैं हाँ दोनों equally अगर अपना character दिखा देते हैं तो क्या हो जाता है cold dominance अब clear हुआ code जल्दी जल्दी बताए को डॉमिनेंस क्लियर हुआ को डॉमिनेंस क्लियर हुआ जोती रंजन यस मैम सालू शुकला यस मैम नेहा यस मैम चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं क्या का सकते हैं कि character is controlled by two genes or alleles in a in an individual कोई भी character है, trait है, is controlled by two genes or alleles in an individual but in a population more than two alleles and this is called multiple allele, this is called multiple allele यह आपके NCIT बुक का है, ठीक है, यहाँ देखो genetic basis of blood group in human population, human population की बात करिया, अलग अलग individual की, allele from parent one, allele from parent two, allele समझना आ रहा है, अब क्लियर है, जब दोनो genes अलग अलग traits को define करेंगे, ठीक है, allele from parent one, one allele from parent two, parent one से IA, IA ले लिए, तो क्या हो जाएगा, IA, IA capital and blood type of offspring क्या बनेगा, A, blood group क्या बनेगा, A, अभी यह चीज वीडियो में भी थोड़ा सा करके दिखाया गया है, cross करा के कि अगर parent का यह है, तो बच्चे of offspring में क्या क्या आएगा, वो भी मैं बताऊंगी, IA, IB, blood group, A, B और हम लोग सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखना, सिर्फ और सिर्फ, A, B में ही co-dominance देखते हैं, या तो parent से IBI या IBI, IAI, इसी में हम लोग क्या देखते हैं, co-dominance, co-dominance बस इसके और इसके में देखा जाएगा, IA और small i, small i अगर लेंगे तो भी A होगा, क्योंकि यह क्या है, यह है dominant gene और यह क्या है, recessive, तो अगर human population की बात करें, तो human population में कौन-कौन सा gene dominant है, I, A, and I, B, यह दोनों क्या है, dominant है, small वाला क्या है, recessive है, आगे देखो, IB, IB लेंगे तो क्या बनेगा, B बनेगा, IB, I small लेंगे तो क्या बनेगा, तो भी B बनेगा, और I और I लेंगे तो क्या बनेगा, को डोमिनस में देख रहे हैं कि जो भी एलील होगा, दोनों अपना अपना effect दिखाएगा, incomplete और को को इदम clear के लो, incomplete में क्या था, कि अपना पूरा effect नहीं दिखा पा रहा था, मतलब red white लिए pink हो गया, लेकिन यहां white और black लिए हैं, तो white का भी effect रहेगा, black का भी effect रहेगा, को मतलब साथ-साथ, दोनों का effect रहेगा, white वाले का भी effect रहेगा, black वाले का भी, अगर incomplete आता तो white और black मिलके grey बन जाता, कुछ और बन जाता, but incomplete और co-dominance में, क्या difference है, co में दोनों का effect रहेगा, दोनों dominant gene है, ठीक है, तो यहां पर genotype और phenotype लिखा हुआ है, genotype हम लोग जान रहे हैं, genotype that means, जो genes है, जो alleles है, phenotype, जो की हम लोग character देख रहे हैं, genotype means gene, phenotype means scene, यह याद रखना में सा, genotype, gene, phenotype, scene, तो यहां पर white वाले cock, black वाले cock, white वाला का देखोगे, black वाले का देखोगे, जो co-dominance के बाद जो हुआ, अभी genes से देखेंगे हम लोग, इसमें क्या हुआ, black भी है, और white भी है, black color का cock, white color के क्या है, patches है, मतलब दोनों gene अपना इपना effect दे दिया, यह देखते हैं हम लोग अभी, देखो, white के लिए www, white के लिए www, www genes हैं, दिख रहा है क्या, white, bb के लिए क्या दिख रहा है, black, यह genotype, यह phenotype, यह genes है, यह scene है, अब यह देखो, जब cross करा देखो, bw आ गया, मतलब genotype क्या हो गया, bw, और bw जो है, यह दोनों ही co-dominant, दोनों dominant करेंगे, कैसे समझेंगे, क्योंकि यह black वाले पे white का patches है, speckle, मतलब black पे white का patches है, मतलब दोनो gene अपना effect दिखा रहा है, तब क्या हो गया, that is the example of co-dominance, अब लगता है, याद रहेगा, आप नहीं भूलोगे, चलो next देखते हैं, यह देखो, यह देखो horse है, यह white horse है, यह horse white है, यह colored है, chestnut का आते हैं, और जब ron क्या है, जब दोनों का effect आएगा, यह colored होगा, उपर से क्या होगा, white, इसके hairs, hairs की बात हो रही, colored होगे और यह hairs उपर से white वाले भी नज़र आएगे, तब क्या कहेंगे, ron, यह क्या है, four dominance का example है, यह देखो, हम लोग पहले क्या देख रहे थे, red और white मिला तो क्या बन गया, pink मिन गया, लेकिन इस flower की क्या खासियत है, इसमें क्या है, white वाला भी है, यह देखो, pink वाला भी है, यह जितने colors है, सब अपने-अपने को dominate कर, red and white, सब अपने-अपने को क्या करा, dominate कर, co dominance है, अगर incomplete रहता तो क्या हता, red or white मिल के pink बना देता, pink और white है तो और light pink बना देता, बट सारा character हमें दिख रहा है, that is co dominance, अब तो याद रहना चाहिए, चलो, उसके बाद आजाओ, हम लोग अभी जो काम कर रहे थे, उसी पर आ जाएंगे हम लोग, co dominance देख लो, co dominance एक बार देख लो, definition, definition तुम लोग विसले दिल लिख रहते, बना बोला लिखी तू, and allylic relationship in which the phenotype of both alleles are expressed, when phenotype of both alleles are expressed in a heterozygous, in a heterozygous, Iaib लिए, Iaib लिए heterozygous condition लिए, Iaib, मतलब क्या heterozygous condition लिए, इसमें क्या है, बोथ, an allylic relationship in which phenotype of both alleles are expressed, Ia b express हुआ, Ib, दोनो alleles अपने आपको express कर दिये, that is co-dominance, इसको इसको याद कर लो, they hear like difference, बहुत पतला difference है, नहीं समझ में आता है, यही सब confusion point रहता है, आगे तो calculation वाला part बहुत आसान है, confusion इसी सम्में होता है, ठीक है, when the phenotype of both alleles are expressed, दोनो express करता है, ठीक है, आगे बढ़े जीन and phenotype scene, genotype, अगर यह यह जीन रहा है, तो phenotype में blood group क्या आएगा, ठीक है, तो genotype, phenotype के concept में देख लो, IA, IA और IA, IO होगा, तो A होगा, IB, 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 IO होगा, तो B होगा, अगर दोनों आ गया, तो AB, that is co-dominance, यह चारो co-dominance का example नहीं है, बार-बार करी मेरे बच्चों ध्यान रखना, यह चारो co-dominance का example नहीं है, co-dominance का example, only AB, यह जो allele है, यह भी अपने आपको express करा, यह जो allele है, यह भी अपने आपको express करा, that is co-dominance, ठीक है, IO, IO होगा, तो blood group O हो जाएगा, तो इसमें multiple allele में क्या क्या आगए, IA, IB, IO, 3 allele सा आगए, इसी को क्या करते हैं, multiple, तो इसमें IA and IB are co-dominance, IO is recessive to both, ठीक है, IA and IB are co-dominant, यह दोनों क्या है, co-dominant है, क्योंकि multiple allele की बात अगर population में करते हैं, तो IA, IB dominant, IO यह small i is recessive, और यह दोनों आ गया तो co-dominant, IO is a recessive to both, very clear video, very clear video देखो, फिर से वही चीज़ जो हम लोगों किये थे, वही चीज़ जो हम लोग किये थे, यह clear दिख रहा है आप लोगों को, यह red वाला, यह ही है co-dominance, यदि mother का genotype, mother का genotype, IB, IO, IB, IO बोले तो, क्या है, blood group B है, mother का blood group B है, ठीक है, और genotype क्या है, IBIB हो सकता है, या IBIO हो सकता है, तो हमने IBIO लिया, आप किसी को लेकर कर सकते हैं, और father का क्या लिया जिनो टाइप I, A, I, O मतलब father का blood group A है father का blood group A है mother का क्या है B है यहाँ पे कौन कौन सा लिया I, A, I, O तो gamits, दो gamit बनेंगे एक gamit में क्या आएगा I, A, दूसरे में क्या आजाएगा I, O, इसमें भी gamit बनेंगे law of segregation से अलग अलग हो जाते हैं जान रहे हैं तो I, B बना और I, O बना law of segregation से अलग अलग हो गए gamits बना है cross करा रहे हैं तो office spring में क्या होगा देखो यहाँ से cross करो यहाँ से cross करो इस पे पेंच चलेगा यहाँ से cross करते हैं आई बी को आई ए से कराया देखो आई बी को आई ए से कराया क्या हो गया आई ए आई बी आई बी को आई ओ से कराओ I B I O Cross कराने के बाद क्या क्या possibility है तो यहां पर क्या आ गया A B आ गया यहां पर क्या आ गया B आ गया यहां पर देखो यहां पर देखो इसको इससे कराओ तो क्या आ गया A आ गया इसको इससे कराओ तो क्या आ गया O आ गया ठीक है यह आप लोग खुद से भी प्राक्टिस किजिए ठीक है डाइ हाइब्रीट क्रॉस इन हेरिटेंस अफ टू जीन मतलब डाइ मतलब दो कैरेक्टर को लेके यहाँ पर मेंडल ने क्रॉस कराया एक तो हम लोगों ने वो देख लिया law of dominance देखा law of dominance का दोनो exception भी देख लिये अब हम लोग तीसरे law के लिए law of independent assortment के लिए हम लोगो डाइ हाइब्रीट क्रॉस देखना होगा यह मेंडल ने जब दो कैरेक्टर को लेके क्रॉस कराया तब क्या हुआ तो देखोगे ध्यान से inheritance of two gene दो gene लेके चलेंगे दो character को लेके चलेंगे die hybrid cross हम लोग करा रहे हैं die hybrid cross में देखो round yellow P round yellow मेंडल ने क्या लिया था round and yellow P r r y y r r r for round y y for yellow दो character क्या लिया एक लिया round ठीक है shape लिया दूसरा क्या लिया color लिया इसको cross करा है wrinkled P wrinkled green P shape क्या हो गया wrinkle color क्या हो गया green जहां से देखना दो character ले रहे हैं चुकि हम लोग die hybrid cross कर रहे हैं इसलिए दो character ले रहे हैं दो character के लिए round yellow round is shape yellow is color wrinkle green wrinkle is shape green is color homozygous condition लिये तो parent जो लिये P generation that is parent parent क्या है R R Y Y और इदर क्या है small r small r small y small y capital R for round ये एकदम याद रखना है कि किसी को आगे काम करना है capital R for round capital Y for yellow इसी से पूरा चार्ट देखना है याद रखना capital R for round homozygous है तो capital R, capital R Y for yellow homozygous है इसलिए capital Y capital Y यहाँ भी wrinkle है small r for wrinkle homozygous condition है तो small r small r green for small y small y small r for wrinkle small y for green इसलिए स्ट्रस्ट दे रहा है कि जब Punnett square structure बनाएंगे 9 is to 3 is to 3 is to 1 तो वो तो आप आराम से देखके कर लोगे लेकिन 1224, 421, 121 ये कैसे करेंगे उसके लिए यही चीज काम देगा capital R small r round round cup है wrinkle cup है, yellow cup है, green cup है ये चीज याद करना जरूरी है और क्या अभी क्या बोले 1224 21, 121 इसके से याद रखेंगे 12 का 4, 42 का 1, 121 अभी याद करवा देंगे genotype ratio में थोड़ा दिक्कत होता है बचों को याद करने में तो चलो तुम लोग को अनिल कपूर का जोगाना है 12 का 4, 42 का 1, my name is lakhan उसी से अभी याद करवाएंगे ठीक है ready ready जरा देखाओ निलेश का भी आ गया निलेश तो पुरा उचल रहा है तो इस वीडियो से आप लोग आगे बढ़ें आगे बढ़ें इसमें क्या करना है इसमें क्या याद रखना देखो यह जो Punet square structure बनाएंगे तो जो phenotypic ratio है clear है मैं phenotypic ratio याद हो जाता है आराम से 9331 याद हो जाता है ठीक है 9331 याद हो जाता है बट genotypic ratio कैसे याद करेंगे उस पे काम आज करेंगे ठीक है तो आगे बढ़ते हैं यह पैरेंट्स लिए पैरेंट्स लिए तो गैमिट भी बन गया, गैमिट क्या क्या बना है देखो, र वाई, र वाई, र वाई, र वाई, र वाई, आब आजाओ, तुम लोग चाहो तो साथ में यह काम कर सकते हो, राउंड येलो पैरेंट का गैमिट क्या बना, र वाई, र वाई, और रिंकिल ग्रीन का क्या बना, र वाई, र वाई, ठीक है, स्मॉल आ, स्मॉल वाई, तो यह गैमिट्स है, अब क्रॉस करा के हम लोग देखेंगे कि F1 जेरेशन में क्या आता है, F1 जेरेशन में क्या आता है, फटा-फट हम लोग काम कर लें, फटा-फट हम लोग काम कर लें, चलो देखते हैं, यहां देखो, यहां देखो, क्या गया, capital R, small r, capital Y, small y, यहां भी देखो, capital R, small r, capital Y, small y, सब क्या आ गया, same आ गया, सब क्या आ गया, same, मतलब round yellow, round yellow, यहीं तो monohybrid में भी करा रहा थे, तो वहीं तो आ रहा था, TT आ रहा था, हेटो जाएगा सथा, बट सब क्या थे, टॉल, तो यह सारे वही आ गया, round yellow, बट इसमें क्या है, यह जो jeans से यह छिपे हुए है, यह कब express करेगा आपको F2 generation में, कब express करेगा F2 generation में, तो सारे क्या आ गया, r, y, y, r, y, y, round and yellow, बट यहाँ पे jeans क्या है, अलग है, तो थोड़ा सा हम लोग इसको आगे बढ़ाएं, आगे बढ़ाएं, देखो, तो दिखने में देखो jeans और scene इस पर ध्यान रखना, genotype, phenotype पर ध्यान रखना, इसी का खेला है, तो दिखने में सब क्या है, round yellow है, बट round yellow कौन सा लिये थे हम लोग, homozygous लिये थे, r, r, y, y, capital R, capital R, capital Y, capital Y, यहाँ पर क्या हो गया, capital R, small r, capital Y, small i, कुछ तो factor है जो transfer हो रहा है, बट यह अपने आपको F1 generation में यह express नहीं कर पाया, ठीक है, die habit चलो है हम लोग, तो यह आगया, F1 generation, कहीं देखो, F1 generation, all peas are round and yellow, F1 generation में all peas are round and yellow, विल्कुल वीडियो से तुम लोग देख रहे हैं, अब तो clear हो जाना चाहिए, जो काम हम लोग pen paper पे किये थे, वीडियो से देख रहे हैं, clear हो जाना चाहिए, आर, आर, वाई, वाई, इसको लेके, selfing कराएंगे, cross कराएंगे, तब देखो क्या होगा, result यह आएगा, result यह आएगा, ठीक है, तो इसका और details देख लेते हैं, इतो final result है, तो details देखे हैं, अबलोग, possible F2 gamete, possible F2 gamete, F2 gamete क्या-क्या बनेगा, तो देख लीजिए, F2 gamete क्या-क्या बनेगा और कैसे बनेगा, हम लोगों का क्या आया था, R, R, Y, Y, यही आया था, F1 generation में R, R, Y, Y आया था, तो white color, हाँ, R, R, Y, Y आया था, gametes कैसे बनाते हैं, इसको मैं अगेन लिख रही हूँ, क्योंकि color थोर आप लोगों को नहीं दिख रहागा, R, R, Y, Y, F1 generation gametes कैसे बनाना है, पहले R को दोनों Y से कर दो, capital R, capital Y, capital R, small y, उसके बाद, यह small r को capital वाले से, small r को small वाले से, small r, capital Y, small r, small y, यह चार gametes बन गए, यह चार gametes बन गए, देखो तो, R, capital Y, बन गया, यह वाला, फिर देखो, capital R, small y, बन गया, यह वाला, small r, capital Y, यह वाला, small r, small y, यह वाला, यह चार gamete बन चुके हैं, gamete बनाना आप लोग सीख चुके हैं, gamete में कोई दिकत नहीं आनी चाहिए, तो यह चारो gamete बन गया, अब इन चारो, selfie करा रहे हैं, एक तरफ चारो, male से, लेंगे mother से, एक तरफ father से, तो male और female, ठीक है, दोनों plant जो है, male female plant कर, चारो gamete लेके, अब हम लोग आगे cross कराने वाले हैं, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, ले आए हम लोग, gametes ले आए हैं, देखोगे, gametes ले आए हैं, capital R, capital Y, capital R, small y, small r, capital Y, small r, small y, gametes हम लोग ले आए हैं, active generation के लिए, बस आप लोग को cross कराते चलना है, cross कराते चलना है, सबको, cross कराने के बाद, देखो क्या result आ रहा है, cross कराना है सबको, punet square से, यहाँ देखिएगा, गिनियेगा, यह आप लोग गिल लिजे, कितना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो dihybrid cross में, 9 is 2, 3 is 2, 3 is 2, 1 आप लोग लोग पता है, phenotypic ratio, तो 9 आगे क्या, round and yellow, 9 आगे आपके, round and yellow, तो round yellow में क्या क्या हो सकता है, capital R, capital R, capital Y, capital Y, ये भी round, अगर एक small हो जाए, दोनों capital हो जाए, ये भी round, अगर एक capital, एक small, एक capital, एक small, ये भी round, तो सारे round and yellow है, बट सारे के जो genes है, genes का जो combination है, उसमें क्या है, अलग-अलग है, तो अलग-अलग genes का combination कहा हम लोग देखेंगे, genotype में, phenotype में सारे क्या दिख रहे हैं, round and yellow, सारे दिख रहें, round and yellow, आप देखोगे, आजाओ, 3 देखो, rr yy, rr yy, r for round and y, small y for, small y for green, round and green, round and green, 3, तो 9 भी आगया, 3 भी आगया, आगे देखो, यह देखो, wrinkled yellow, wrinkled के लिए क्या होना चाहिए, small r, small r, दोनो small हैगा, तभी wrinkled हैगा, तो यह wrinkle yellow हो गया 3, और wrinkle green हो गया 1, 9 is to 3, is to 3 is to 1, यह आगया हमारा क्या चीज, phenotypic ratio, phenotypic ratio भी है बगल में, NCRT भी है, जो काम हम लोग किये था इदर, वही काम यहाँ भी किया हुआ है, देख ले ना, मिला ले ना, phenotype करने के बाद हम लोग, xenotype पे आ रहे हैं, यही काम यहाँ भी किया गया है, 9, 3, 3, 1, थोड़ा सा इसको मैं और enlarge कर दूँ, आप लोगों के लिए, देखो, यह NCRT है, इसको भी match कर लो, round yellow 9 देखे थे, round green 3 देखे थे, wrinkled yellow 3 देखे थे, और wrinkled green 1 देखे थे, यह तो अब लोग देख चुके हैं, अब आजा अब लोग रेशियो, xenotypic रेशियो क्या, 122421, 121, 122421, 121, इसी को match कराना है, यही चीज आपको सीखनो, जो genes, जो जो genes आपको same same दिख रहा है, genotype ले लिजए, same वाला ले लिजए, देखे तो, यहाँ से देखो, rryyy, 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 यह देखो तो एक जैसा है, 4 वाला लिए, यह एक जैसा है, अब genotype देखना है, genes देखना है, यह एक जैसा हो गया, 4, last वाला first वाला one one जो है, अलग कर लो, last और first वाला one one अलग कर लो, यह rr yy एक ही है, small r, small r, small y, small y एक ही है, हमारा यह one हो गया, यह one हो गया, यह four हो गया, और ढूंडो, और ढूंडो, दो-दो कितने हैं, दो-दो वाले निकालो अलग, दो-दो वाले निकालो, तो यह देख रहे हैं, r, r, capital y, small y, r, r, capital y, small y, यह दोनों दो हो गया, r, r, small, small, capital, capital, दो हो गया, एक दो निकाल लिए, फिर color change करो, फिर color change करो और देखो, फिर से match करो, यह capital r, capital r, और यह capital y, small y, यह यहां से match हो रहा है, यह भी two निकाल गया, आप क्या बचा, आप क्या बचा देखो, यह वाला देखो, r, r, y, y, capital r, small r, capital y, capital y, capital r, small r, capital y, capital y, इसको इसके साथ match करा दो, यह भी निकाल गया, आप हमारा 1, 1 वाला बचा, यह वाला बचा, capital r, capital r, small y, small y, यह वाला बचा, capital r, capital r, small y, small r, small y, small i, यह capital r, small r, small small, यह और यह, same, two मिल गया, और यह वाला क्या हो गया, अलग मिल गया, ठीक है, और एक यह आपका बचा हुआ था, यह अलग मिल गया, तो इस तरह से हम लोग diagonally लेके छाटेंगे, और याद कैसे रखेंगे, अब इसको याद करो, याद करने का last एक गाना से याद करा दे तुम लोगों, गाने के लाइन से याद करा दे, 1, 2, का, 4, इसको का मानने ना, 1, 2, का, 4, वाइट से लिक्ते रुको, 1, 2, का, 4, इसको का याद करना, 1, 2, का, 4, अनिल कपूर, 4, 2, का, 1, 4, रिपीत नहीं करना, 4, 2, का, 1, 1, 2, का, 4, 4, 2, का, 1, my name is लखन, 1, 2, 1, my name is लखन को, 1, 2, 1, असब जगा रेशियो का साईन लगा दो, सब जगा रेशियो का साईन लगा दो, तो इसको एक बार मैच कर ले, की रेशियो सही लिखे हैं, की गलत लिखे हैं, यहां से तो मैच कर लिए, जीनो टाइप से मैच कर लिए, अब एक बार देख लेते हैं, सही लिखे या गलत लिखे हैं, इधर से 4, इधर से 4, 4, 4 जा, 16, 1, 2, 3, 2, 5, 4, 9, 2, 11, 12, 13, 14, 15, 16, मतलब ratio भी सही लिखा गया, ratio भी सही लिखा गया, एक बार last जाते जाते, जाते जाते last तुम लोग कर लो, क्या, जाते जाते last कर लो, यही पर लिखते हैं, ठीक है, 1, 2, 1, 2 का 4, 1, 2 का 4, का को 2 से लिखना, 4, 2 का 1, 4 को repeat मत करना, यह राश्योर, 1, 2 का 4, 4, 2 का 1, my name is Lakhant, 1, 2, 1, my name is Lakhant, 1, 2, 1, और तुम लोग को बता दे यह ट्रिक, अभी मेरे दिमाग में भी आधे गंटे पहले आया, कि आज मैं कैसी याद कराओ, आज मैं कैसी याद कराओ बचों को, तो अचानक से 1, 2 का 4, 4, 2 का 1, मेरे को दिखने लगा, my name is Lakhant, 1, 2, 1, और यहाँ से भी देख ले, 1, 2, 3, 2, 5, 4, 9, 2, 11, 12, 13, 14, 15, 16 is equal to 16, तो सही है, और इसको थोड़ा सा इसमें ब्रेल लगाना है, आर आर वाई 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 करना है, थोड़ा सा ब्रेल लगाना है, तो ब्रेल लगाते हैं, इस रेशियो का जीनोटाइब, आप लोग खुद से करेंगे, आज का होमवक है, आप लोग खुद से करेंगे, आज का ह और इसमें यह तो जो basic concept दे रहे हैं वो तो दे ही रहे हैं मेरी planning इसमें बहुत सारी questions कराने की है genetics में जो question आपको puzzle करते हैं वो एक अलग से special class होगा वो question क्या क्या question आते हैं और कैसे कैसे उसको mathematical calculation करके निकालते हैं दो तीन class के बाद वो class आएगा तो wait करो for that numerical and question solving class का तब तक इस concept को आगे यहां तक हम लोग कर लिए हैं law of independent assortment करते हुए अब हम लोग आगे jump लगाएंगे क्योंकि यही brain teasing था यह से बहुत अच्छे से कर लिए आप लोग तो आगे वाला चीज बहुत असान है